हाय गाइस, हेलो बच्चे पार्टी, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सभी बच्चे काफी अच्छे होंगे। माय डियर स्टूडेंट्स, मैं विनोद कुमार बहल आप सभी बच्चों का हमारे इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। वेलकम और welcome back to this channel. तो यार ये आज की जो हमारी वीडियो है ये इस चैप्टर का एक हिसाब से सेकंड लास्ट लेक्चर और थर्ड लास्ट लेक्चर बना देंगे। लेट्स सी आज कितना हो पाता है हमारा। आज के इस लेक्चर में हम क्या कवर करने वाले हैं, Electric Field Lines के बारे में पढ़ेंगे और Electric Flux के बारे में पढ़ेंगे, जिसका जो आधार है हमारा नेक्स्ट लेक्चर यानी गॉस थ्योरम के लिए। तो ये लेक्चर हमारा बहुत प्यारा होने वाला है, आप लोगों को ये लेक्चर देखना है पूरा। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को कहूंगा ये जो नोट्स है ये आपको सारे के सारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। साथ ही साथ मैं यार एक और चीज कहूंगा बच्चे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है यार, सुन लेना, मर्जी तुम्हारी है भाई, तुम्हें अप्लाई करना है कि नहीं करना है वो तुम्हारी मर्जी है, लेकिन एक बार सुन जरूर लेना, ठीक है ना। Just give me a moment guys. हाँ, वर्किंग ऑन इट। क्या हो गया भाई? हाँ चलो आगे यार। ये एक फोटो सी है आपके सामने, ये मैंने खोल दिया यहां पर। आप सभी बच्चे मेरे से पढ़ रहे होंगे या आज पहला दिन होगा आपको मुझसे पढ़ने, मतलब मुझसे पढ़ने के लिए। ये पूरा लेक्चर ले लेना, उसके बाद डिसाइड करना। अगर कभी आपको पेड बैच की रिक्वायरमेंट है और आपको लेना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे रखे हैं, आपको कोड VKARMY यूज करना है। और ये जो भी लेना है ना, ये डिसीजन आप जो है ना, ये आप थर्टीएथ अप्रैल से पहले पहले ले लेना, बिकॉज फर्स्ट मई से आपका जो प्राइसेस है हमारे वो हाइक होने वाले हैं। जो प्राइस आज आपको कोड यूज करके ग्यारह हजार में जो कोर्स मिलेगा वो कोर्स फर्स्ट मई के बाद आपको सत्रह हजार रुपए का मिलेगा। सीधा सीधा सिक्स थाउजेंड का गैप है अगर आप प्लस लेते हैं तो। अगर आप आइकॉनिक Subscription चूज करते हैं, फर्स्ट मई को यही कोर्स आपको थर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का मिलेगा, आज यही कोर्स आपको ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का मिलेगा। सीधा सीधा टेन थाउजेंड का गैप है। ये आप लोगों को देखना है कि अगर आपको प्लस पे आना है तो ये एक बेस्ट मौका है। फर्स्ट मई के बाद फिर आपका जो मतलब थर्टीएथ अप्रैल के बाद हमारे प्राइसेस हाइक हो जाएंगे। आज सत्ताईस तारीख है, अट्ठाईस, उनतीस और तीस। ये वीडियो आपकी आज आ रही होगी, मतलब आ, कल आ रही होगी वैसे तो अट्ठाईस तारीख को, तो अट्ठाईस, उनतीस और तीस, तीन दिन का टाइम बचा हुआ है, तो ये देख लेना, ठीक है ना। आपके लिए यूट्यूब पर तो सब कुछ अवेलेबल है, हाँ बिल्कुल पूरा होगा, लेकिन यार वहां पर एक स्ट्रक्चर, और इसमें क्या है, इसमें सभी टीचर्स सभी सब्जेक्ट्स के आपको पढ़ा रहे होंगे, एक एक सब्जेक्ट के तीन तीन चार चार टीचर्स होंगे, प्रॉपर क्लासेस होंगी, प्रॉपर एक शेड्यूल आपको मिलेगा। और आइकॉनिक Subscription का फायदा ये होता है कि आपको यहां पर पेरेंट्स से कनेक्ट मिल जाता है, एक पर्सनल मेंटोर मिल जाता है, ठीक है ना। आप VKARMY कोड यूज करिएगा। हम लोग लेक्चर की तरफ बढ़ेंगे बच्चा, हम लोग लेक्चर की तरफ बढ़ेंगे। आज हम लोग क्या क्या करने वाले हैं यार, आज हम लोग Electric field lines. आज हम लोग Electric Field Lines और उसके बाद फिर हम लोग आपका Electric Flux की तरफ बढ़ रहे होंगे। कुछ 30 टू 40 मिनट्स के आसपास का ये लेक्चर रहने वाला है हमारा, तो एक बार आप जरूर देख लेना इसको। My dear students, Electric Field Lines क्या है यार? आपने इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पढ़ा था कि एक चार्ज अगर मेरा रखा हुआ है तो उसके चारों तरफ के स्पेस या रीजन को मैं इलेक्ट्रिक फील्ड बोलता हूं। अब यार उस इलेक्ट्रिक फील्ड की जो मैग्नीट्यूड है, जो उसका स्ट्रेंथ है, उसको हम इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बोलते हैं। तो ये Electric Field Lines क्या है, अगर मैं आपको बताऊं बच्चे, तो दीज आर इमेजिनरी लाइंस। ये कुछ इमेजिनरी लाइंस है जो हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन शो करती है, which shows the direction of electric field lines. तो अगर इसके बारे में लिखना होगा तो आप क्या लिखोगे कि sir these are imaginary lines shows the direction of electric field. कैसे शो करेगी भाई इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में, वो भी बता देता हूं। एक्चुअली ये कॉन्टिन्यू, ये, ये कॉन्टिन्यूअस कर्व्स होती है। जैसे आप देखो, ये एक लाइन है फॉर एन एग्जांपल, ये एक कर्व है, राइट है जी, ये एक कर्व है, एक पी पॉइंट है यहां पर, क्यू पॉइंट है, आर पॉइंट है, एस पॉइंट है। ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन कहां पर है, इसमें अलग-अलग पॉइंट्स पर अलग-अलग है। ये रहा भाई पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, ये क्यू पॉइंट पर, ये आपका आर पॉइंट पर, ये आपका एस पॉइंट पर। कैसे पता चला हमें? कुछ नहीं, आप उस कर्व के ऊपर टेंजेंट ड्रॉ कर दो तो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन पता चल जाएगी। तो कहीं ना कहीं यार इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की कुछ प्रॉपर्टीज है और कुछ डायग्राम्स है जो हमें बनाने पड़ेंगे, जो हमें यहां पर पढ़ने पड़ेंगे। तो मैं आपको पहले पढ़ा देता हूं properties of electric field lines. तो मैं आपको पहले करा देता हूं यार properties of electric field lines, properties of electric field lines, right बच्चा पार्टी। क्या करेंगे हम लोग? Properties of electric field lines. सबसे पहले वाली प्रॉपर्टी तो यार यहीं पे मिलेगी आपको कि electric field lines, electric field lines are continuous curves, continuous smooth curves without any breaks.
बगैर किसी ब्रेक के ये एक कॉन्टिन्यूअस स्मूथ कर्व्स होती है, जैसे मैंने अभी आपको बताया, लाइक दिस, ठीक है ना। जो हमारी दूसरी प्रॉपर्टी है वो ये है कि यार इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन हमेशा पॉजिटिव चार्ज से निकलती है और नेगेटिव चार्ज पे टर्मिनेट होती है। कि यार इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हमेशा पॉजिटिव चार्ज से निकलती है और नेगेटिव चार्ज पे टर्मिनेट होती है। सो यू विल लाइक कि sir electric field lines, electric field lines originate from positive charge, originate from positive charge and terminate at negative charge. Electric field lines always originate from positive charge and terminate from negative charge. ठीक है बच्चा, मतलब कैसे? मतलब ये पॉजिटिव से निकलेंगी, नेगेटिव पे टर्मिनेट होंगी। पूरा बनाऊंगा मैं आपको, अलग-अलग डायग्राम्स बनाऊंगा मैं आपके लिए। तो ये बेसिकली इसकी प्रॉपर्टी है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हमेशा पॉजिटिव चार्ज से निकलती है और नेगेटिव चार्ज पे टर्मिनेट होती है। यानी ये बात ऐसी है कि यार ये पॉजिटिव से निकल रही है, अगर नेगेटिव पे टर्मिनेट हो रही है तो आप ये समझ लो नेगेटिव से नहीं निकल सकती। तो मतलब कहीं ना कहीं ये ऐसा तो नहीं हो सकता कि यहां से निकले फिर वापस यहीं पे आ जाए, नहीं, इसका मतलब ये क्लोज लूप नहीं बना सकती। तो तीसरी प्रॉपर्टी है दैट, तीसरी प्रॉपर्टी है बच्चा, electric field lines do not form closed loops. Electric field lines do not form closed loops. Electric field lines closed loops नहीं बना सकती। एक और प्रॉपर्टी है भैया, दो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आपस में इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, क्योंकि जिस पॉइंट पर इंटरसेक्शन होगा उस पॉइंट पर there will be two direction of electric field lines, which is two direction of electric field which is not possible. एक ही पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की दो डायरेक्शन कैसे हो सकती है, समझाता हूं कैसे, लिखना भी इसको, मैं साइड हट जाऊंगा फिर आप पूरा देख लेना। So no two electric field lines, या यू नॉर्मली लिखो two electric field lines can not intersect each other, या नॉर्मली लिखो two electric field lines cannot intersect each other because at the point of intersection There will be two direction of electric field which is not possible. मैंने क्या बोला आपको? मैंने आपको बोला कि यार electric field lines are continuous smooth curves without any breaks, without any breaks. Electric field lines originate from positive charge, terminate at negative charge. Electric field lines do not form closed loops. दो Electric Field Lines आपस में कभी इंटरसेक्ट नहीं कर सकती। देखो एक लाइन ये है, है ना, इधर तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये है भाई, मान लेते, और एक और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, मैंने इंटरसेक्ट करवा दी, ठीक है ना, मैंने इंटरसेक्ट करवा दी, और इसी पॉइंट पर अगर आप इधर देखोगे तो यार मान लेते हैं ये आपका एक और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे मान लेते हैं, मैंने इंटरसेक्ट करा दिया। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये इधर हो गया और ये इधर हो गया, एक ही पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की दो डायरेक्शन हो गई, पॉसिबल ही नहीं है ना भाई, एक पॉइंट पर तो इलेक्ट्रिक फील्ड की एक ही डायरेक्शन होगी। चार तो प्रॉपर्टीज आपकी ये हो गई। सर और भी प्रॉपर्टीज है क्या? हाँ जी बिल्कुल, और भी प्रॉपर्टीज है, उसके बारे में भी पढ़ा रहा हूं। तो आपको क्या मिला? आपको एक तो यही मिला कि यार electric field lines are continuous smooth curves without any breaks, electric field lines originate from positive charge and terminate at negative charge, electric field lines do not form closed loops, two electric field lines cannot intersect each other because at the point of intersection there will be two direction of electric field which is not possible. Okay, एक तो यही वाली प्रॉपर्टी ले लो भाई। पांचवी प्रॉपर्टी क्या लोगे आप? Tangent to electric field line, tangent to electric field line gives us the direction of electric field. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या बोला हमने? क्या बोला इसने कि सर अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, इसको अगर मैं एक टेंजेंट ड्रॉ कर देता हूं तो ये मेरी इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, उसके ऊपर आप टेंजेंट ड्रॉ कर दो, वो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? I hope this is very very clear to you all. So tangent to electric field line gives the direction of electric field. So tangent to electric field line gives us the direction of electric field. Clear है भैया? बात में तो कोई दम है यहां पर, आपको समझ में आ रहा है यहां तक? हाँ सर। एक और चीज वो कह रहा है कि यार जितनी ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड पास पास होंगी उतना ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड होगा, उतनी ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रॉन्गर होगी। यानी कि एक और प्रॉपर्टी मैं क्या लिख सकता हूं यहां पर, मैं ये लिख सकता हूं crowded the electric field lines are, more is the electric field strength. मेरे कहने का मतलब यह है, एंड वाइस वर्सा में आप क्या लिख देंगे कि अगर दूर दूर होंगी तो लेस क्राउडेड मतलब less, uh, less magnitude of electric field, more crowded मतलब more magnitude of electric field. कैसे? देखो, अगर मैं आपको यह बताऊं भाई, एक ये पॉइंट ले लेता हूं E one magnitude electric field और एक ये पॉइंट ले लेता हूं, इधर दो लाइन में ज्यादा गैप है और इधर दो लाइन में कम गैप है, तो मैं सीधा सीधा कहूंगा भाई E one is greater than E two, क्योंकि E one जो है वो ज्यादा क्राउडर है, मतलब ये E one पॉइंट पर जो Electric Field Lines है वो ज्यादा क्राउडर है, मतलब मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा, और E two पर लाइंस में गैप ज्यादा है, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कम होगा, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कम होगा। मेरे हिसाब से तो ये बात आप सभी बच्चों को समझ में आ भी रही है और बिल्कुल क्लियर भी है। और क्या बोल सकता हूं मैं? हां, लेटरल कॉन्ट्रैक्शन होता है और साइड वाइज एक्सटेंशन भी होता है, ठीक है ना। अगर, अगर लेटरल कॉन्ट्रैक्शन है, ये कॉन्ट्रैक्शन कैसे होगा ये मैं आपको अभी बता देता हूं। अगर लेटरल कॉन्ट्रैक्शन है तो मतलब ये अट्रैक्शन को शो कर रहा है, मतलब ये अट्रैक्शन को शो कर रहा है। इसका क्या मतलब है, ये वाला पॉइंट अभी जब मैं आपको डायग्राम्स बनाऊंगा ना तब आपको समझा दूंगा। लेटरल कॉन्ट्रैक्शन का मतलब है ये आपका, ये आपका अट्रैक्शन को शो कर रहा है, और वही लेटरल या फिर साइड वाइज बोल सकते हो आप, एक्सटेंशन का मतलब है रिपल्शन। कैसे, मैं इन दोनों को अभी री एक्सप्लेन करता हूं। बेसिकली अभी एक बार लिख लेते हैं, डायग्राम्स ड्रॉ कर लेते हैं। Electric field lines for various charge systems, ये आपने नोट कर लिया होगा आई गेस, पहले वाला पेज भी नोट कर लिया होगा आपने, आप लोगों ने ये दूसरे वाला पेज भी नोट कर लिया होगा। So electric field lines for various charge system, Electric field line for various charge systems. सबसे पहले पहले हम लोग एक आइसोलेटेड पॉजिटिव चार्ज ले लेते हैं। सबसे पहले पहले हम लोग आइसोलेटेड नॉर्मली एक पॉजिटिव पॉइंट चार्ज ले लेते हैं भाई, या फिर आप ये पहला है, या दूसरे में आप आइसोलेटेड नेगेटिव चार्ज ले लेते हैं। यदि तो सिर्फ पॉजिटिव चार्ज है, यदि तो सिर्फ एक पॉजिटिव चार्ज रखा हुआ है बच्चे, यदि तो सिर्फ एक पॉजिटिव चार्ज रखा हुआ है, तो इधर से जो Electric Field Lines है निकलती है, सबको पता है, हाँ जी बिल्कुल निकलती है। कैसे निकलेंगी? रेडियली, उसके रेडियस के अलोंग बाहर निकलेंगी भाई, इंफिनिटी तक जाएँगी, टिल इंफिनिटी, क्योंकि कुछ और नहीं है ना, तो रेडियली बाहर निकलेंगी, इंफिनिटी तक जाएँगी। Electric Field Lines बाहर निकलेंगी भाई और इंफिनिटी तक जा रही होंगी, because when r is infinity then electric field is zero. So यहां पर आइसोलेटेड अगर मेरा ये पॉजिटिव पॉइंट चार्ज है, अगर मेरा ये पॉजिटिव पॉइंट चार्ज है, अगर मेरा ये पॉजिटिव पॉइंट चार्ज है, तो मतलब Electric Field Lines आर, मतलब Electric Field Lines are radially outwards, मतलब Electric Field Lines are radially outwards. और यदि, और यदि नेगेटिव पॉइंट चार्ज है, आइसोलेटेड नेगेटिव पॉइंट चार्ज है, तो उस केस में बच्चे Electric Field Lines are radially inwards, तब Electric Field Lines इंफिनिटी से और रेडियली इनवर्ड्स, मतलब इसके रेडियस के अलोंग अंदर जाएगी Electric Field Lines, तब Electric Field Lines are radially inward. यानी इस केस में Electric Field Lines are radially inwards बच्चा, यानी इस केस में बेटा Electric Field Lines are radially inwards. क्या मेरी बात समझ में आ रही? यदि आइसोलेटेड पॉजिटिव पॉइंट चार्ज है तो उस केस में Electric Field Lines are radially outwards, इस केस में Electric Field Lines are radially inwards. मेरे हिसाब से तो यह बात बिल्कुल अच्छे से क्लियर है आप सभी बच्चों को।
अगर तो एक पॉजिटिव पॉइंट चार्ज है और एक नेगेटिव है, चाहे तो आप डाइपोल ले लो, मैग्नीट्यूड अलग अलग होगा तो Electric Field Lines अलग ही होंगी। इसका मतलब number of Electric Field Lines are directly proportional to the magnitude of the charge. तो यहां पर हम एक और प्रॉपर्टी लिख सकते हैं भाई, क्या लिख सकते हैं? यानी number of Electric Field Lines is directly proportional to the magnitude of the charge. Number of Electric Field Lines is directly proportional to the magnitude of the charge. जितना ज्यादा चार्ज का मैग्नीट्यूड उतना ही ज्यादा Electric Field Lines का नंबर। फिलहाल हम इक्वल एंड ऑपोजिट ले लेते हैं, मतलब एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव ले लेते हैं, एक डाइपोल का सिस्टम ले लेते हैं। फिलहाल हम लोग एक डाइपोल का सिस्टम ले लेते हैं। यदि ऐसा है तो आप क्या करोगे भाई, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ Electric Field Lines निकल रही है भाई, Electric Field Lines मेरी पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ निकल रही है। हाँ sir, perpendicular to the surface होता है, याद रखना, perpendicular to the surface, 90 degree बनाएगा एंगल। और क्योंकि यहां पर क्या है बच्चे, क्योंकि यहां पर अट्रैक्शन हो रहा है, तो मतलब Electric Field Lines आपस में कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है ना। मतलब निकालते रहो आप, कितने भी निकाल लो, और निकाल लो यहां पर, और निकाल लो यहां पर ऐसे करके, ठीक है ना, और निकाल लो यहां पर ऐसे करके, और निकाल लो यहां पर ऐसे करके, इक्वली स्पेस्ड, ठीक है ना। ये निकलेंगी तो कहीं ना कहीं यहां पर ऐसे आ रही होगी, कहीं ना कहीं यहां पर रेज ऐसे आ रही होंगी भाई, हाँ या ना। ये निकलेंगे तो कहीं ना कहीं यहां पर ऐसे रेज आ रही होंगी, ये यहां से निकलेंगे तो कहीं ना कहीं यहां पर रेज ऐसे आ रही होंगी, हाँ ना बच्चे, यहां से कहीं ना कहीं रेज ऐसे आ रही होंगी, हाँ या ना। थोड़ा सा अगर छोटा भी कर दोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, थोड़ा सा ना मर्जी अपनी है, वो तो कोई दिक्कत वाली बात ऐसा सच है नहीं। बात समझ में आ रही है? मतलब बेसिकली क्या हो रहा है, बेसिकली क्या हो रहा है, पॉजिटिव चार्ज से Electric Field Lines निकल रही है और नेगेटिव चार्ज पे टर्मिनेट हो रही है। और क्योंकि इक्वल एंड अपोजिट है, मतलब डाइपोल मान लो इसको, मतलब डाइपोल मान लो आप इसको, तो यहां पर क्या हो रहा है भाई, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, इक्वल लाइंस निकली और इक्वल लाइंस अंदर आई, मतलब चार्जेस का मैग्नीट्यूड बराबर है। और डाइपोल का मतलब क्या होता है, एक, एक पॉजिटिव चार्ज और एक नेगेटिव चार्ज, दोनों का मैग्नीट्यूड इक्वल होना चाहिए। गॉट गाइस, सही है सर, बिल्कुल सही बात है।
तो अब यार बात क्या हो रही है यहां पर, अगर आप इस पॉइंट पर देखोगे भाई, इस पॉइंट पर देखोगे चार्ज इक्वल है तो पोटेंशियल आपका सेम रहेगा, मतलब जीरो हो जाएगा, K Q by R minus K Q by R, potential आप पढ़ोगे खैर आगे। तो यहां पर अगर एक स्ट्रेट लाइन ले लूं ना मैं, याद रखना आगे पढ़ाऊंगा, ये सेकंड चैप्टर में पढ़ाऊंगा, इस पॉइंट पर Electric Field Lines भाई आपका सीधा सीधा हो जाएगा, ठीक है ना, सीधा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है ना? माने जैसे जैसे वो सेंटर की तरफ जा रहा है वैसे वैसे सीधा होके फिर आगे उसकी तरफ जाता जा रहा है। Got it guys? तो आपका, आपने एक आइसोलेटेड पॉजिटिव चार्ज पढ़ा, एक आइसोलेटेड नेगेटिव चार्ज पढ़ा, एक पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज पढ़ा। अभी एक काम करते, एक पॉजिटिव और पॉजिटिव चार्ज का भी सिस्टम कर लेते हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज का भी सिस्टम कर लेते हैं। कहीं ना कहीं यहां पर तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा क्योंकि रिपल्शन होगा, तो भाई एक दो तीन चार पांच, जितनी यहां से निकाले उतनी यहां से निकाल लो, एक दो, या थोड़ा सा ना ऐसे निकाल लो, एक दो तीन चार पांच, है ना। यहां पर क्या हो रहा है भाई, क्या हो रहा है यहां पर, आपस में, आपस में लाइंस खींच रही है, मानी रिपल्शन जो मैंने बताया था, ये वाला पॉइंट समझाऊंगा आपको, इसका मतलब ये। और ये क्योंकि ये आपस में, आपस में कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, मतलब ये अट्रैक्शन शो कर रहे हैं, यहां पर कॉन्ट्रैक्शन मतलब अट्रैक्शन, यहां पर रिपल्शन, दो सेम चार्ज। नेगेटिव नेगेटिव लोगे तो बस क्या हो जाएगा, यहां पर नेगेटिव हो जाएगा ऐसे करके, बाकी कॉन्सेप्ट पूरा सेम रहेगा, कॉन्सेप्ट बाकी पूरा सेम रहेगा। जहां पर रेज निकल रही है वहां पर रेज कहीं ना कहीं किसी चार्ज पॉजिटिव से निकली गई और नेगेटिव पे टर्मिनेट हो रही होगी। So this is all about electric field lines. अगर आपसे कोई भी पूछेगा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन क्या है, तो आप यहां से सीधा सीधा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के बारे में बता दोगे। मेरे हिसाब से यहां तक की कहानी आप लोगों को क्लियर है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के बारे में। गॉट इट? नोट करना है तो एक बार नोट कर लो। अब इसके जस्ट बाद मैं आप लोगों को करा रहा हूंगा, इसके जस्ट बाद मैं करा रहा हूंगा बच्चा Electric Flux, क्योंकि एक हिसाब से हमारा सेकंड लास्ट टॉपिक है। So electric flux, so electric flux, sir electric flux होता क्या है? सर Electric Flux होता क्या है? Sir what is electric flux?
Electric field lines पढ़ाने का पर्पस ये था जिससे कि Electric Flux इजीली समझ में आ जाए। Number of electric field lines passing through surface normally, लिखवा देता हूं फिर समझाता हूं वन बाय वन कैसे कैसे हम Electric Flux को डिनोट करेंगे, क्या करेंगे। Electric Flux फाई ई नीचे लगाया मतलब Electric Flux, क्योंकि आगे जाके आप मैग्नेटिक फ्लक्स भी पढ़ोगे तो इसलिए मैंने नीचे ई लगाया। मैग्नेटिक फ्लक्स में आप बी लगाओ चाहे एम लगा लो। So electric flux is basically, ओहो ये बुक नीचे गिरी हुई थी, इसको जरा हम हटा दें यहां से, है ना, सॉरी। हाँ, so electric flux is number of electric field lines passing through a surface normally. Normally का मतलब पता है क्या है? नॉर्मली का मतलब perpendicular to the surface. Normally का मतलब परपेंडिकुलर टू द सरफेस। देखो गाइस, आज मैं ये जो लेक्चर ले रहा हूं, मैंने कहा था शुरुआत में 30 से 40 मिनट का लेक्चर होगा, तो मुश्किल से मुश्किल वही 30 से 40 मिनट का लेक्चर होगा। अगर ये लेक्चर आप लोगों ने घर पे इसको अच्छे से रिवाइज कर लिया तो इसके बाद बचा क्या? कुछ भी तो नहीं। लास्ट क्लास में मैंने डेढ़ घंटे में करीब 50 क्वेश्चंस कराए थे, तुमने वो 50 क्वेश्चंस अगर करे होंगे तो डेढ़ घंटे का ढाई घंटा टाइम लगा होगा तुमको, है ना। मैं यार जेन्युइनली बता रहा हूं तुमको, घर पे रिवाइज करो इसको एक बार, फिर टेस्ट से पहले देख लो, कुछ क्वेश्चंस कर लो। आप लोगों को किसी चीज में कोई प्रॉब्लम ही नहीं आने वाली, ना मैं आने दूंगा किसी चीज में कोई प्रॉब्लम। Got it? बस इतना ही चाहिए यार, थोड़ा सा इतना ही कंसिस्टेंसी के साथ काम करते रहो, डेडिकेशन के साथ काम करते रहो यार, सब बढ़िया होगा, है ना। और अभी तो साल शुरू हुआ है, ऐसा मत करना कि लास्ट में मतलब चार जब दो महीने या तीन महीने रह जाए तो तुम मतलब चैनल्स के आगे पीछे भाग रहे हो, सर अब क्या करे, सर कैसे करे, सर कुछ किया ही नहीं, सर कुछ हुआ ही नहीं, सर बता दो प्लीज, सर कैसे करना है। ऐसे मत करना भाई प्लीज, है ना। चलिए बढ़ते हैं भाई आगे। So perpendicular to the surface, है ना, number of electric field lines passing through surface normally मतलब परपेंडिकुलर टू दी सरफेस, मतलब परपेंडिकुलर टू दी सरफेस। ठीक है सर, बात तो सही है आपकी, बात तो आपकी बिल्कुल सही है।
कैसे? देखो, अगर ये मेरे पास कोई सरफेस है, अगर ये मेरे पास कोई सरफेस है, इस सरफेस का कोई भी एक सरफेस है, मान लेते हैं ये मेरे पास एक सरफेस है, इस सरफेस का जो एरिया वेक्टर है ना, ये सामने की तरफ है, सामने, बिल्कुल सामने ये सरफेस है ना भाई, area vector is perpendicular to the surface. और ये कह रहा है कि इस एरिया वेक्टर के अलोंग कितनी Electric Field Lines पास हुई है, या फिर इस सरफेस के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कितनी Electric Field Lines पास हुई है, that is Electric Flux, that is Electric Flux. अगर ये इस सरफेस के परपेंडिकुलर मेरा, ये मेरा अगर इलेक्ट, ये मेरा अगर एरिया वेक्टर है, ए कैप ले लो चाहे ए वेक्टर ले लो, मर्जी आपकी है, इसी डायरेक्शन में कितनी Electric Field Lines पास हुई है, दैट इज योर फ्लक्स। तो फ्लक्स क्या हो गया भाई? इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू एरिया। क्या मेरी बात समझ में आ गई? तो इसका यूनिट क्या होगा भाई? Electric Flux का तो न्यूटन, इलेक्ट्रिक फील्ड का न्यूटन पर कूलाम और इसका मीटर स्क्वायर, यानी न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम, यानी न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम। पर ऐसा जरूरी तो नहीं है ना भाई कि ये इसी डायरेक्शन में Electric Field Lines निकले। मान लेते हैं सरफेस के परपेंडिकुलर ये डायरेक्शन और इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे हो कुछ एंगल पर, कुछ डिग्री पर, तो उस केस में आप थोड़ा सा इमेजिन करो भाई, मान लेते हैं मेरे पास यही सरफेस है, यही मेरे पास एरिया वेक्टर है, बट मेरी इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे पास कर रही है एरिया वेक्टर के साथ कुछ थीटा एंगल पर। याद रखना theta is the angle between electric field and area vector. तो मैं उस केस में क्या करूंगा, मैं इस इलेक्ट्रिक फील्ड का एक कंपोनेंट जो एरिया वेक्टर में है, एरिया वेक्टर के डायरेक्शन में वो बना लूंगा। और अब जो मेरा Electric Flux बनने का है that is going to be E cos theta into A, या नॉर्मली लिख लो यार ई ए कॉस थीटा, और अगर ऐसी बात है तो A B cos theta is A dot B, या नॉर्मली कह दो ई डॉट ए। तो यहां से मुझे एक चीज और पता चली कि यार ये तो एक स्केलर क्वांटिटी है, ये तो एक स्केलर क्वांटिटी है, E dot A is the Electric Flux. But ये पूरा वाकयात कब हो रहा था? जब मेरा uniform electric field था, जब मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या था? यूनिफॉर्म था। बट जनरली इतने बड़े सरफेस के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिफॉर्म होना बड़ा मुश्किल है, तो हमें non uniform electric field वाला केस भी करना पड़ेगा।
Electric Flux क्या है भाई? Number of electric field lines passing through a surface normally या फिर passing through a surface perpendicular to the surface, जहां पर आपने E इंटू ए कर दिया और यदि एंगल बनाया इलेक्ट्रिक फील्ड ने एरिया वेक्टर के साथ तो आपने इलेक्ट्रिक फील्ड का वो कंपोनेंट लिया जो एरिया वेक्टर के डायरेक्शन में है। So flux is E A cos theta, या I can say that flux is E dot A, और I can say that flux is E dot A. और ये कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो गया यहां से, ये कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो गया यहां से। Got it guys? चलिए भाई नॉन uniform electric field का कॉन्सेप्ट ले लेते हैं। So in case of non uniform electric field, in case of non uniform electric field भाई, ये पेज थोड़ा सा हटाना पड़ेगा भाई, ये पेज थोड़ा सा हटाना पड़ेगा क्योंकि लैग कर रहा है। हाँ, so in case of non uniform electric field, non uniform electric field के केस में बच्चे क्या करना पड़ेगा मुझे? In case of non uniform electric field, मैंने कोई भी एक सरफेस लिया भैया, इसके अंदर एक छोटा सा सरफेस ले लूंगा मैं डीएस, इसका मान लेते हैं ये एरिया वेक्टर है, इसको मैं डीए ले लेता हूं, ठीक है ना, डीएस सरफेस है तो डीएस वेक्टर ले लो, चाहे डीए वेक्टर ले लो, मर्जी आपकी। और ये मान लेते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड है, थीटा एंगल है। तो अब आपका फ्लक्स क्या हो जाएगा भाई, इसके डायरेक्शन में ई कॉस थीटा। हाँ बात तो सही है, इतने बड़े सरफेस के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिफॉर्म होना मुश्किल था, तो बड़ा छोटा सा सरफेस लिया, उसके लिए कुछ ई इलेक्ट्रिक फील्ड ले लिया। तो आप क्या कहोगे भाई, फ्लक्स बराबर ई डीएस कॉस थीटा, ये क्या हो गया, डी फाई हो गया, छोटा सा फ्लक्स हो गया ना भाई, छोटे से सरफेस के लिए। हमें पूरे सरफेस के लिए चाहिए होगा, तो पूरे सरफेस के लिए भैया आप इंटीग्रेट मारो, मानी integration of E DS cos theta मतलब E dot DS, because A B, because A B cos theta is equals to A dot B, because A B cos theta is equals to A dot B. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या मेरा ये कॉन्सेप्ट, मेरा ये चीजें आपको यहां तक समझ में आ रही है बच्चे? I hope this is clear. यानी कि डिपेंड करता है, अगर ये सरफेस क्लोज है तो आपका फ्लक्स क्या हो जाएगा भैया, ई डॉट डीएस का integration, but for a close surface, but for a close surface. मतलब यहीं पर अगर आप इंटीग्रल कर रहे हो तो आप इसको क्लोज कर दो, बात ही खत्म हो गई, ई डॉट डीएस, ठीक है ना, ई डॉट डीएस।
सही है भैया, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं। नोट करो, एक दो सवाल करेंगे फिर उसके बाद इसको खत्म कर देंगे, ठीक है ना। बेसिक सा सवाल कर रहे हैं, ज्यादा कोई बहुत बड़े वाले सवाल नहीं करेंगे, बड़े वाले सवाल फिर अगली किसी सेशन में कर रहे होंगे, अभी तो बड़े बेसिक सवाल करेंगे, ठीक है ना। हाँ नॉर्मली देखो, मतलब कॉन्सेप्ट है यार, कॉन्सेप्ट ये नॉर्मली इलेवेंथ क्लास से ही आया है, बट यार इलेवेंथ क्लास का ये नहीं बोलूंगा, तुम तो पढ़ी, तुम तो पढ़ के आए ही होगे, ऐसा कुछ नहीं बोलूंगा, कर लेंगे, कर लेंगे भाई अभी, है ना। हाँ मान लेते हैं E vector is E X I cap plus E Y J cap plus E Z K cap, ठीक है ना। और आपका ds vector is equals to ds I cap plus, sorry, dx I cap plus dy J cap plus dz K cap. तो इस केस में आपका फ्लक्स क्या होगा, E डॉट ds, और I can say E X I cap plus E Y J cap plus E Z K cap dot dx I cap plus dy J cap plus dz K cap. I cap dot I cap one हो गया, so E X D X plus E Y D Y plus E Z D Z, this is my flux. मतलब नॉर्मली यार बिल्कुल नॉर्मल बेसिस पर है, बिल्कुल नॉर्मल, ठीक है ना। जैसे नॉर्मली अगर मैं वैल्यूज में पुट कर दूं आपको, अगर मैं इसी को वैल्यूज में दे दूं तो देखो कैसा क्वेश्चन पूछेगा, ये तो आपने नोट कर लिया होगा ना। अगर मैं इसी को वैल्यूज में पूछूं आपसे तो वैल्यूज में कैसे क्वेश्चन पूछेगा आपसे। जैसे इसने बोला that electric field is equals to six I cap plus three J cap plus four K cap, ठीक है ना, ठीक है ना। इफ, ओहो, इफ इलेक्ट्रिक फील्ड इज इतना, इफ इलेक्ट्रिक फील्ड इज इतना, कह रहा sir calculate the electric flux through a surface of area 20 units in YZ plane.
आपको इसका सोल्यूशन करना है। मैं अब सभी बच्चों से यह रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई एक बार तुम लोग अपना इस वीडियो को पॉज करो, एक बार इस वीडियो को पॉज करो, इसको सॉल्व करने की कोशिश करो, फिर मुझे बताओ ताकि मैं करवा सकूं तुमको, फिर मुझे बताओ ताकि मैं तुमको ये करवा सकूं बच्चे। सही है बात तो सही है सर। यार एक बात बताओ, इलेक्ट्रिक फील्ड तो ये है, ये आपका सरफेस एरिया का यूनिट है और ये वाई जेड प्लेन है। इस केस में आप क्या करोगे? कुछ नहीं, पहले तो नॉर्मल देखो आप, पहले नॉर्मल देखो आप। इलेक्ट्रिक फील्ड आपका six I cap plus three J cap plus four K cap है, सही है। इलेक्ट्रिक फील्ड आपका six I cap plus three J cap plus four K cap है, ठीक है ना, ठीक है, हाँ सर, ठीक है, बिल्कुल सही बात। तो यार एरिया वेक्टर जो होगा, देखो अगर सरफेस आपका वाई जेड प्लेन में है, अगर कोई भी सरफेस वाई जेड प्लेन में है, ये एक्स है मान लेते हैं, ये वाई है, या नॉर्मली देख लो, ये आपका वाई है, ये आपका जेड है, और ये सरफेस मान लो यहां पर है, तो यार सरफेस का इस वाई जेड का परपेंडिकुलर क्या होगा भाई? एक्स डायरेक्शन। बड़ी सिंपल सी बात। तो सरफेस के परपेंडिकुलर होता है एरिया वेक्टर। इसका मतलब सर एरिया वेक्टर क्या होगा? ट्वेंटी आई कैप। बात समझ में आई मैं क्या बोल रहा हूं? मैं कह रहा हूं यार इलेक्ट्रिक फील्ड तो दे ही रखा है, एक कोई भी सरफेस है जो कि वाई और जेड प्लेन में रखा हुआ है, तो उनका एरिया, जैसे मान लो ये सरफेस है, ये वाई जेड प्लेन में रखा हुआ है, वाई जेड, तो इसका जो एरिया वेक्टर होगा वो इसके परपेंडिकुलर होगा, और वाई जेड के परपेंडिकुलर आपका एक्स एक्सिस होता है। इसका मतलब एरिया वेक्टर का डायरेक्शन क्या है? एक्स के अलोंग। फ्लक्स ले लो सीधा सीधा, क्या हो जाएगा? ई डॉट ए मानी six I cap plus three J cap plus four K cap dot twenty I cap, बीस इंटू छह एक सौ बीस, I cap dot I cap तो वन हो गया, सो एक सौ बीस newton metre square per coulomb. अच्छा ये यूनिट तो लिखा ही नहीं, सीधा सीधा एक सौ बीस यूनिट्स। तो Electric Flux क्या हो गया भैया? 120 यूनिट्स। Electric Flux क्या हो गया बच्चा? 120 यूनिट्स। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? नोट करो इसको फटाफट, है ना, नोट कर लेते हैं इसको फटाफट। आगे क्या बोल रहा है? नोट कर लिया होगा आई गेस, कर लिया होगा नोट।
अब आगे जो भी क्वेश्चंस ये बोल रहा है, देखो क्या क्वेश्चन बोल रहा है, लिखो सीधा सीधा, नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये भी, ठीक है ना। लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं इस क्लास का, इसके बाद फिर क्लास को वाइंड अप कर देंगे, ठीक है ना। आई होप सेशन अच्छा लग रहा होगा आपको। आप मेरे साथ यार पेड बैच भी ज्वाइन कर सकते हो और 25% ऑफ भी चल रहा है। 25 क्या, इवन यहां पर आइकॉनिक में 30% है और यहां पर 33% है। VKARMY कोड यूज करो, सीधा सीधा आ जाओ पेड में। सर लिंक्स कहां मिलेंगे? नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से ले लो आप। समझो भाई बात को। अगला सवाल, अगला सवाल। So the next question here is, क्या क्वेश्चन बोल रहा है? A circular plane sheet of radius, a circular plane sheet of radius 10 centimeter is placed in a uniform electric field, is placed in a uniform electric field of 5 into 10 raised to the power 5 Newton per coulomb, making an angle of 60 degree, making an angle of 60 degree with the field. Calculate electric flux through the sheet. Question पढ़ो, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, फिर इसको सॉल्व करने की कोशिश करो, देखो क्या आंसर आ सकता है। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है यार। एक सर्कुलर प्लेन शीट है, रेडियस 10 सेंटीमीटर है, uniform electric field में रखा हुआ है, कितना एंगल बना रहा है? 60 डिग्री विद द फील्ड, ठीक है ना। Electric Flux बताना है। सर बहुत सिंपल सी बात तो है यार, फ्लक्स बराबर E A cos 60, E into pi R square cos 60। भाई एरिया ऑफ सर्कुलर शीट। गलत, गलत भाई गलत, ऐसा नहीं होता है, आपको समझना पड़ेगा क्या बोल रहा है। क्वेश्चन को फिर से ध्यान से पढ़ो, आपने क्या गलती करी? Making an angle of 60 degree with the field कौन बना रहा है? शीट बना रहा है। मैंने क्या बोला था? थीटा किस किस का एंगल है? क्या बोला था? Theta is the angle between electric field Between electric field and area vector, and area vector. और इधर एंगल कौन कौन बना रहा है? इधर वो कह रहा है यार, वो कह रहा है यार ये शीट है, ये इसका एरिया वेक्टर होगा और ये इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, ठीक है ना, ये इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। भाई ये तो एरिया वेक्टर के साथ 90 डिग्री बनाता है, तो शीट के साथ ये कितना डिग्री एंगल बना रहा है? 60। तो इलेक्ट्रिक फील्ड एरिया वेक्टर के साथ कितना बनाएगा? 90 में से माइनस कर देना। तो ये थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है, आप सीधा 60 लेते आपका आंसर गलत होता। कह रहा है सर ये शीट है, ये एरिया वेक्टर है और शीट के साथ इलेक्ट्रिक फील्ड, देखिए ये मेरा, ये मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड था जो कि इस शीट के साथ, जो कि इस शीट के साथ 60 डिग्री एंगल बना रहे, ये शीट के, के साथ 90 डिग्री एंगल बना रहा है। तो ये जो थोड़ा सा इन दोनों के बीच में बचा वो कितना बचा? 30 डिग्री। तो इसका मतलब आप लिख देंगे सर थीटा मानी थीटा कितना हो जाएगा यहां पर 30 डिग्री, मानी 90 माइनस 60 बराबर 30 डिग्री। याद रखना ये अक्सर अक्सर ये गड़बड़ कर देते हैं हम लोग। Theta is 90 degree minus 30 degree, ओ 60 डिग्री। तो अब आप कर सकते हो फ्लक्स बराबर ई ए कॉस 30 डिग्री, ना कि कॉस 60 डिग्री। आंसर तो फॉर्मूला तो सिंपल है, बस ये 60 और 30 का गलती करते आपका आंसर गलत हो जाता। तो यहां पर देखना है कि भाई वो क्या बोल रहा है, वो जो एंगल दिया है क्या वो सरफेस और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में है या इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में है। यदि तो सरफेस और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में होगा तो भैया एरिया वेक्टर के लिए आप उस एंगल को 90 से माइनस कर दोगे। और अगर ये बोला होता a circular plane sheet of radius 10 centimetre is placed in a uniform electric field of इतना such that area vector is making an angle of 60 degree with the field, तो आप 60 डिग्री लेते। बट उसने बोला शीट ने 60 डिग्री बनाया है, तो शीट ने इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ 60 बनाया, शीट ने आपका एरिया वेक्टर के साथ 90 बनाया, तो एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में 30 डिग्री। कैसे पता चला? 90 माइनस 60। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया भाई, बिल्कुल प्लेन सा सवाल है ये। अब वैल्यू पुट कर दो भाई, 5 इंटू टेन की पावर 5, एरिया वेक्टर मानी पाई आर स्क्वायर, मानी देखिए एरिया क्या होगा, यहां से अलग से ले लो, पाई आर स्क्वायर, पाई 3.14, आर का मतलब 0.1 इंटू 0.1, तो भाई 3.14 बटे में 100, ये और 100 कर लो, यानी 314 इंटू टेन की पावर माइनस फोर कर लो भाई, 314 इंटू टेन की पावर माइनस फोर। भाई पॉइंट से नीचे 100 आ गया, दो पॉइंट का 100 आ गया, 314 बाई आपका 10,000, ऊपर जाएगा 10 की पावर माइनस फोर।
कॉस थर्टी, कॉस सिक्सटी तो वन बाई टू होता है, cos thirty root three by two, root three by two. सही है, सही है। दो से गया एक, एक एक पांच सात, अब तो मल्टीप्लाई कर लो, पांच सते पैंतीस तीन, पांच पंजे पच्चीस ये अट्ठाईस दो, पांच एकम पांच छह सात, seven eight five into ten raise to the power भैया फाइव और माइनस फोर वन रूट थ्री। याद रखना कुछ गड़बड़ हो तो भाई देख लेना, याद रखना अगर कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ हो तो आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना, कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ हो तो आप लोग देख सकते हो। तो इसको आप फर्दर ऐसे भी लिख सकते हो, नोट पूरा कर ले इसको, पूरा कर ले इसको, seven eight five zero into root three मतलब one point seven three, seven eight five zero into into root three, root three, तो ये आ जाएगा आपका वन पॉइंट फोर फोर, यानी ये आ जाएगा आपका अप्रोक्सीमेटली one point four, approximately one point four into ten की पावर फोर, इंटू टेन की पावर फोर। क्या मेरी बात समझ में आ गई? यूनिट तो लिखना पड़ेगा ना भाई, सब कुछ तो दे रखा है, तो newton metre square per coulomb. Concept समझ में आया मैंने क्या किया यहां पर? शीट था, रेडियस था, सब कुछ दे दिया, फ्लक्स निकालने को बोला, हमने फ्लक्स निकाल दिया। आपका बिल्कुल सिंपल सा सवाल था, आपने कर लिया भाई। क्या मेरी बात समझ में आ गई? I hope this is very very clear to you all बच्चा। मेरे हिसाब से ये डन है भाई, ये आपने कर लिया। देखो यार, फ्लक्स का कॉन्सेप्ट, इलेक्ट्रिक फील्ड का कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो गया। मैंने 40 मिनट बोला था, कोई बात नहीं, सेशन हमारा लगभग लगभग 48 49 मिनट्स के आसपास का हो गया। मेरे हिसाब से आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। आज के इस सेशन को हम लोग यहीं पर समाप्त कर दे रहे होंगे बच्चे। मैं आपसे मुलाकात करूंगा आप ही के अगले लेक्चर में, जिसमें हम गॉस थ्योरम की शुरुआत करेंगे। लेट्स सी कि हम गॉस थ्योरम को एक सेशन में निपटाएंगे, बड़े सेशन में, डेढ़ से दो घंटे वाले सेशन में, या फिर गॉस थ्योरम को हम दो सेशंस में निपटा रहे होंगे। आज के इस लेक्चर को यहीं पर समाप्त कर दे रहे होंगे। मैं मुलाकात करूंगा आपसे आप ही के अगले क्लास में। तब तक के लिए यार अच्छे से पढ़ाई करते रहे। ऑल द वेरी बेस्ट बच्चों। बाय गाइस, बाय और यस, जय हिंद।